तो गाइज़ इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आपने अपने डायलर में जाना होगा। डायलर में जाने के बाद गाइज़ आप यहाँ देख सकते हैं तीन डॉट यहाँ ऊपर दिखा रहा है, आपको तीन डॉट पे क्लिक करना होगा। तीन डॉट पे गाइज़ जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन होगा, सेटिंग पे आपको क्लिक करना होगा। और सेटिंग पे जैसे आप क्लिक करोगे गाइज़ तो यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है गाइज़, मे बी गाइज़ सेटिंग आपको मैं ये बता देता हूँ, caller ID and spam protection. Guys अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो इससे क्या होगा गाइज़, जैसे आप ट्रू कॉलर का काम आपके मोबाइल में वर्क करता है, आपको एप्लीकेशन की डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ती है, तो गाइज़ ये उसी तरीके की एप्ली उसी तरीके की ये सेटिंग है। इसमें गाइज़ क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आपको अननोन कॉल आता है जिसमें आपका नाम नहीं दिखाता है कि किस पर्सन का कॉल आ रहा है, उसका नाम क्या है, तो उसकी क्या फ़ोटो लगी हुई है। तो गाइज़ इस सेटिंग को ऑन करके आप ये पता लगा सकते हो अननोन नंबर में ये किसका नंबर है, किस नाम से सेव है, या फिर कहाँ से ये कॉल आ रहा है, और इसमें किसी की अगर फ़ोटो लगी हुई है वो भी आपको बड़ी आसानी से दिखा देगा। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, आप इसे ऑन करके रख सकते हैं गाइज़। तो, तो गाइज़ इसी तरीके से अब ये तीसरी सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं रिकॉर्ड्स कॉल। तो गाइज़ इसका क्या फ़ायदा है, आप प्ले स्टोर पर जाकर कॉल रिकॉर्डर डाउनलोड करते होंगे तो आपको नहीं पता कि आपके मोबाइल के अंदर भी कॉल रिकॉर्डर डाउनलोड है। तो गाइज़ आप यहाँ से सिंपली जाके इसे ऑन कर लीजिएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं ऑटो कॉल रिकॉर्डर है यहाँ पे ये, तो आप इसे यहाँ से ऑन कर लीजिए गाइज़। जैसे ही आप ऑन करेंगे तो गाइज़ ऐसा होगा आपकी सारी कॉल रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएंगी और बड़ी आसानी से आप अपने मोबाइल में किसी को, अगर आपका कोई मोबाइल मांगता है, आपका फ्रेंड या गर्लफ्रेंड आपके कोई मोबाइल मांगती है और वो क्या बात करती है, बड़ी आसानी से उसके बाद सुन सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है गाइज़, आप इसे भी ट्राई कर लेना। और गाइज़ जो इसका नोटिफिकेशन है आप इसे ऑफ़ कर देना, क्योंकि क्या होता है जैसे ही कोई आपके मोबाइल लेके बात करेगा तो आपको नोटिफिकेशन, जैसी कॉल कटेगी उसका नोटिफिकेशन आपको बार बार आएगा, तो वो समझ जाएगा इसमें कॉल रिकॉर्डर डाउनलोड है। तो इस नोटिफिकेशन को आप ऑफ़ कर देना और ऑटो रिकॉर्ड्स कॉल को ऑन कर देना, इससे बहुत सारे आपको फ़ायदे हो जाएंगे। तो गाइज़ ये थी तीसरी सेटिंग। चौथी सेटिंग मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं कॉल अलर्ट्स एंड रिंगटोन्स, आप इस पर क्लिक करेंगे गाइज़ तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। तो जो सबसे पहला ऑप्शन है गाइज़ आप यहाँ देख सकते हैं कॉल एंड वाइब्रेशन। जैसे गाइज़ हम किसी को कॉल करते हैं और कॉल करने के बाद गाइज़ कई बार यार कई बार ऐसा हो जाता है कि हम कॉल को काट देते हैं, हमारे को लगता है हमने कॉल काट दी है बट कॉल नहीं कटती है और वो हमारी आगे की बातें सारी सुनता रहता है। तो गाइज़ इससे सबसे अच्छा बेनिफिट है इस फंक्शन का। आपको क्या करना होगा, इसे ऑन कर देना होगा। जैसे ही आप ऑन करेंगे गाइज़ तो आप जैसी कॉल काटेंगे, अगर आपने किसी को कॉल किया हुआ है और आप जैसी कॉल काटेंगे तो आपका मोबाइल वाइब्रेट कर जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा अच्छा ऑप्शन है, आप इसे ऑन करके रख सकते हैं। उसके बाद गाइज़ इसी तरीके से गाइज़ एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है play tone when all call ends. तो जब गाइज़ आपकी कॉल कनेक्ट हो या कॉल जब आपकी कटे तो आप चाहते हैं कि जब भी कॉल उठाए कोई आपका तो उसमें भी एक वाइब्रेट हो जाए, तो गाइज़ आप उस फंक्शन के लिए यहाँ पे इस वाले को ऑन कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं play tone when call connect. तो गाइज़ इससे क्या होगा कि आपको पता लग जाएगा कि आपकी कॉल उठा चुकी है, उठ चुकी है और आप बड़ी आसानी से उससे बात कर पाएंगे। तो गाइज़ ये फंक्शन थे कुछ जो मैंने आपको बता दिए। उसके बाद गाइज़ मैं आपको और फंक्शन थोड़े बता देता हूँ। यहाँ पे है आंसरिंग एंड एंड्स कॉल, आप इस पर क्लिक करेंगे गाइज़ तो यहाँ पे क्या ऑप्शन है आपको मैं बता देता हूँ। जो पहला ऑप्शन है रीड कॉलर नेम लाउड, तो गाइज़ इसके लिए आपको इसे ऑन कर देना होगा। और गाइज़ जब इसे ऑन करें तो ये किस तरीके से वर्क करेगा मैं आपको स्पेशली पहले बता देता हूँ। अगर आपका ब्लूटूथ मोबाइल से कनेक्ट है या फिर हैंड फ्री आपका जो हेडफोन होता है वो अगर आपके मोबाइल से कनेक्ट है तो उस कंडीशन में अगर आपको कोई भी कॉल आएगा तो वो उस बंदे का अगर आपके मोबाइल में नाम सेव है तो ये बहुत तेज़ तेज़ उस बंदे का नाम लेके आपको बताएगा कि उसका कॉल आ रहा है, तो आप इसे भी ऑन कर सकते हैं। उसी तरीके से गाइज़ ये सेकंड जो ऑप्शन है press home key to answer call. तो गाइज़ अगर आप चाहते हैं, अगर आप अपनी गाड़ी में हैं या फिर आप राइड कर रहे हैं तो गाइज़ आप चाहते हैं कि आप किसी का मोबाइल निकाल के, अपने जेब से मोबाइल निकाल के किसी का कॉल देखें किसका कॉल आ रहा है, कॉल उठाएं, तो गाइज़ इससे बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप सिंपली अपने होम की को प्रेस करेंगे और आपका कॉल उठ जाएगा अगर इन केस अगर आप ये वाला ऑप्शन ऑन करके रखते हैं गाइज़, ठीक है। तो ये इस ऑप्शन का भी काफ़ी अच्छा है, तो आप इसे भी देख लीजिएगा। और गाइज़ उसके बाद एक ऑप्शन मिल जाता है आंसर ऑटोमेटिकली। गाइज़ इसका भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा यूज़ है। गाइज़ इसका क्या फंक्शन है मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने मोबाइल में हेडफोन लगाया हुआ है अपने या ब्लूटूथ आपने अपने मोबाइल से कनेक्ट किया हुआ है तो गाइज़ इस कंडीशन में ऐसा होगा अगर आपको कोई कॉल करता है तो पाँच से दस सेकंड के बीच में अगर आपने उस कॉल को नहीं उठाया तो ऑटोमेटिकली अगर आप इस फंक्शन को ऑन कर देंगे तो दस सेकंड बाद ऑटोमेटिकली आपका मोबाइल खुद उस फ़ोन को उठा लेगा। और अगर आपके कान में ब्लूटूथ या हेडफोन लगा हुआ है तो ऑटोमेटिकली आप उससे बात कर सकते हैं बिना कोई आपको टच करके, बिना कोई टच करे आपका मोबाइल आपकी कॉल खुद उठा लेगा। उसके बाद गाइज़ एक ऑप्शन मिल जाता है press power key to end call to end. तो गाइज़ ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो गाइज़ इसका क्या फ़ायदा मैं आपको बता देता हूँ। गाइज़ जैसा आपको कॉल आता है और आप अपनी गाड़ी चला रहे हैं या फिर आप बाइक पे हैं, किसी भी चीज़ को यूज़ कर रहे हैं और उस बीच में आपको कॉल आता है, आप नहीं देख पा रहे हैं किसका कॉल है, तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं गाइज़, जो ये यहाँ पे हमारा ये ऑप्शन होता है जो पावर की होती है मोबाइल की, उस पर आप क्लिक करेंगे तो जो भी कॉल आ रही होगी वो कॉल एंड हो जाएगी। तो ये भी काफ़ी अच्छा फंक्शन है गाइज़। काफ़ी उसमें और सारे फंक्शन है, मैं आपको अगले वीडियो में बता दूंगा। एक फंक्शन मैं आपको और बता देता हूँ गाइज़। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है आपको show calls in popup. Guys अगर आप अपने मोबाइल में इसे ऑन कर लेंगे, यहाँ देख सकते हैं, अगर आप इसे अपने मोबाइल में ऑन कर लेंगे तो इसका क्या फ़ायदा फ़ायदा है मैं आपको बता देता हूँ गाइस। इसका ये फ़ायदा है कि अगर आप अपने मोबाइल को यूज़ कर रहे हैं और उस कंडीशन में यूज़ करते करते किसी का कॉल आ जाता है ये, तो क्या करेगा आपका मोबाइल इसे पॉपअप विंडो में ओपन करेगा, ऊपर आपको दिखा देगा, जैसे भी आपको दिखाएगा कि आपको इसका कॉल आ रहा है, तो आपको उस एप्लीकेशन को बैक नहीं करना पड़ेगा। सिंपली से गाइज़ आप उसे वहीं से टैप करके उसका कॉल उठा सकते हैं, चाहे आप मोबाइल में गेम खेल रहे हो या कोई मूवी देख रहे हो या कुछ भी गाइज़ अगर आप कर रहे हो और उस बीच में कोई कॉल आ जाता है तो ये आपको पॉपअप दे देगा कि इसका कॉल आ रहा है आपको, आप बड़ी आसानी से वहाँ से उठा सकते हैं। तो गाइज़ इसमें काफ़ी सारे और ऑप्शन भी है, मैं अगले वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा। फिलहाल वीडियो को यहीं एंड करते हैं। जो मेन features थे गाइज़ मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। अगर आपको ये वीडियो आज की पसंद आती है तो वीडियो को एक LIKE कर देना, नीचे कमेंट कर देना। और गाइज़ अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी SUBSCRIBE कर लेना। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, वंदे मातरम, जय श्री राम।